रुक करते हैं राजधानी भोपाल से मिल रही खबर का, जहां MadhyaPradesh में कोरोना का कहर नहीं थम रहा है। बीते चौबीस घंटे में एक ही दिन में पांच सौ चवालीस नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, प्रदेश में एक दिन में अब तक सबसे ज्यादा मरीज मिले हैं। राजधानी भोपाल में एक ही दिन में छियानवे पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जिनमें तीन पुलिसकर्मी, सात निगमकर्मी भी शामिल हैं। एक मीडिया संस्थान के सोलह कर्मचारी भी पॉजिटिव पाए गए हैं। ये बड़ी खबर है इस वक्त की, राजधानी भोपाल से छियानवे नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। MadhyaPradesh में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आज पूरे प्रदेश में टोटल लॉकडाउन रखा गया है। बढ़ते कोरोना मामलों के बाद प्रदेश सरकार ने यह फैसला लिया है। इकतीस जुलाई तक पूरे प्रदेश में हर रविवार को टोटल लॉकडाउन रहेगा। इस दौरान केवल आवश्यक सेवाओं को ही अनुमति दी जाएगी। जरूरी कामों को छोड़कर किसी को भी घर से बाहर निकलने की अनुमति नहीं होगी। बाजार, कार्यालय, प्रतिष्ठान पूरी तरह से बंद रहेंगे। दूध, पार्लर, मेडिकल सहित इमरजेंसी सेवाओं को छूट रहेगी। बेवजह घर से बाहर निकलने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। वहीं राजधानी भोपाल के इब्राहिमगंज में एक हफ्ते के लिए टोटल लॉकडाउन रहेगा। भोपाल के हॉटस्पॉट इब्राहिमगंज में बारह से उन्नीस जुलाई तक टोटल लॉकडाउन के आदेश दिए गए हैं। हम रुख करेंगे वासु चौरे, हमारे संवाददाता हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं लाइव। वासु, जाहिर है कि जो आंकड़े अचानक से एकाएक बढ़े हैं ये वाकई हैरान करते हैं। प्रदेश में भी बीते चौबीस घंटे में पांच सौ चवालीस नए केस और राजधानी भोपाल में छियानवे, ये वाकई चौंकाते हैं।
बिल्कुल दीपक, देखिए MadhyaPradesh में किल कोरोना अभियान चल रहा है जिसके तहत बड़ी मात्रा में सैंपलिंग की जा रही है, टेस्टिंग की जा रही है और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनसे लगातार कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। और इसी के मद्देनजर प्रदेश सरकार ने फैसला किया है कि आज से रविवार को पूरे प्रदेश में टोटल लॉकडाउन रहेगा और जो टोटल लॉकडाउन किया गया है इसका असर साफ तौर पर MadhyaPradesh की राजधानी भोपाल में भी देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं शहर में जगह जगह पर चेकिंग पॉइंट्स लगाए गए हैं, जो भी लोग यहां से गुजर रहे हैं उनसे पूछताछ की जा रही है कि किस वजह से वो निकले हैं। केवल मेडिकल, डेयरी और जो एसेंशियल सर्विसेज हैं, नगर निगम के कर्मचारी हैं, केवल इन लोगों को ही मूवमेंट करने की छूट दी गई है। इसके अतिरिक्त अगर कोई निकलता है तो पुलिस के जवान जो तैनात हैं ये उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं और सख्त हिदायत भी दी जा रही है। वहीं आप देख सकते हैं जो मार्केट है वो पूरी तरीके से बंद है। अभी हम भोपाल के दस नंबर मार्केट पर मौजूद हैं, पूरी तरीके से सन्नाटा यहाँ पर छाया हुआ है। और इसी के साथ जो भोपाल का इब्राहिमगंज इलाका है वहां पर एक हफ्ते का लॉकडाउन किया गया है। बहुत सख्ती से वहां पे लॉकडाउन का पालन कराया जाएगा। चूंकि भोपाल में लगातार नए मामले सामने आ रहे हैं कोरोना के, कल ही हमने देखा कि छियानवे नए केस निकल कर आए हैं, तो इस सब के मद्देनजर अब सरकार कहीं ना कहीं सख्ती करने के लिए विवश है और लोगों में एक जागरूकता मैसेज देने के लिए भी इस एक हफ्ते में एक दिन के लॉकडाउन की जो पूरी कवायद है वो की गई है, ताकि पूरे हफ्ते लोग जो पूरा लॉकडाउन है, पूरा सिनेरियो है, गाइडलाइंस है कोरोना की, उन सब का आसानी से पालन कर सकें और जागरूक रहें, लापरवाही ना बरतें। आप देख सकते हैं किस तरीके से पूछताछ हो रही है। अगर कोई एसेंशियल सर्विस से जुड़ा हुआ है तो केवल उसी को ही निकलने की, गुजरने की इजाज़त दी जा रही है।
हम्म
अब सरकार के सामने बड़ा चैलेंज ये है कि टेस्टिंग के बाद आइडेंटिफाई करना और आइडेंटिफाई के बाद उसका तुरंत इलाज करना, ताकि जो कोरोना का संक्रमण है वो और ज़्यादा ना फैले।
जी
जो कम्युनिटी स्प्रेड का डर बना हुआ था उसको कहीं ना कहीं रोका जा सके, कंट्रोल किया जा सके।
हम्म
दीपक।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वासु, बातचीत के लिए और ताजा तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए।